हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel the future coaching पर। मैं विवेक आप लोगों के लिए लेके आया हूं एक और वीडियो। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं PIPE AND CISTERN का सेकंड पार्ट। कल की वीडियो में हमने इसका फर्स्ट पार्ट और इसका बेसिक जाना था। ये जो वीडियो है आपके लिए, ये चाहे आप Ssc का एग्जाम दें, चाहे आप यूपी पुलिस का एग्जाम दें, चाहे आप बैंकिंग का या कोई भी वनडे एग्जाम दे, आपको सब में ये हेल्प करने वाला है। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को। कल की वीडियो में हमने इसका बिल्कुल बेसिक जाना था पाइप और टंकी का। कुछ क्वेश्चंस भी हमने इसके डिस्कस किए थे जो कि आपने उस वीडियो को देख ही लिया होगा। आज हम आगे बढ़ते हैं। आज का जो हमारा वीडियो रहने वाला है वो थर्ड टाइप से रहेगा, क्योंकि कल हमने फर्स्ट और सेकंड दो टाइप के क्वेश्चन हमने यहां तक कर लिए थे। लास्ट क्वेश्चन हमारा यही था, तो इससे आगे आज हम कंटिन्यू करेंगे जो कि हमारा नेक्स्ट टाइप रहने वाला है, टाइप नंबर तीन। और टाइप नंबर तीन हमारा है जब दो से अधिक नल एक साथ काम करें। तो टाइप अब तक हमने जो क्वेश्चन किए थे वो केवल या तो दो ही नल चल रहे थे कि भाई या तो एक खाली करने वाला था या एक भरने वाला था, या दोनों भरने वाले थे या दोनों खाली करने वाले थे। लेकिन अब जो क्वेश्चन आएंगे वो हमारे दो से ज्यादा नल चल रहे होंगे, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं अपना। पाइप ए किसी टंकी को 20 मिनट में, पाइप बी उसे 30 मिनट में भर सकता है, जबकि पाइप सी उसे एक घंटे में खाली कर सकता है। यदि खाली टंकी में तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने समय में भर जाएगी? तो आपको पता है पाइप ए है यहां पे जो टंकी को भर देता है 20 मिनट में, पाइप बी है जो टंकी को भर देता है 30 मिनट में, और एक है हमारा पाइप सी जो कि खाली करता है टंकी को एक घंटे में। तो देखिए सबसे पहले जब भी आप टाइम एंड वर्क या पाइप टंकी का क्वेश्चन करेंगे तो आपकी जो ये यूनिट है वो आपकी सेम होनी चाहिए। जैसे आपको पता है दो नंबर आपको मिनट में दे रखे हैं और तीसरा नंबर जो है वो आपका घंटे में दे रखा है। तो या तो आपका पूरा क्वेश्चन घंटे में हो या पूरा क्वेश्चन मिनट में हो। तो हम इसे अपने आप अपनी सुविधा के लिए इसे कन्वर्ट कर लेंगे। जैसे आपको पता है कि पाइप ए जो कि भरने वाला पाइप है किसी टंकी को 20 मिनट में भरता है, पाइप बी जो कि भरने वाला पाइप है वो इसे 30 मिनट में भर देता है, जबकि पाइप सी जो कि खाली करने का काम करता है वो इसे एक घंटे में कर सकता है। अब आपको पता है एक घंटा बराबर होता है साठ मिनट के। तो चाहे हम साठ मिनट लिख दें, चाहे हम एक घंटा लिख दें, दोनों का जो नंबर आएगा वो सेम ही आएगा। तो चलिए हम सी की जगह क्या लिख देते हैं, एक घंटे की जगह हम लिख देते हैं साठ मिनट। बीस, तीस और साठ, आपको पता है समय आपको दिया हुआ है, आपको किस किस की जरूरत होती है, समय की, कार्य की और आपकी क्षमता की। चलिए कार्य हमारा इनका एलसीएम हो जाएगा बीस, तीस और साठ का जो एलसीएम आएगा वो हमारा साठ आएगा। अगर हम एक ही क्षमता की बात करें तो हमारी जो क्षमता आएगी यहाँ पे, देखिए ये सब वैल्यू कैसे आती है मैंने कल की वीडियो में पूरी तरह से डिस्कस किया है, आप एक बार उस वीडियो को जाके देखिए, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया जाएगा, तो वहां से आप चीजों को अच्छे से समझ पाएंगे। तो बीस तिया साठ यानी कि ए की क्षमता आ जाएगी तीन, बी की क्षमता आ जाएगी दो और सी की क्षमता आ जाएगी आपकी एक। लेकिन आपको पता है ए भरने वाला पाइप है, बी भी भरने वाला पाइप है, जबकि सी जो है खाली करने वाला पाइप। आप कह रहे हैं यदि खाली टंकी में तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने समय में भर जाएगी। अब अगर हम तीनों पाइपों को एक साथ खोलेंगे तो आपको पता है कि ए तीन काम करेगा, बी दो काम करेगा, तो दोनों मिलके प्लस में पांच काम करेंगे, लेकिन उतने ही समय में सी माइनस में एक काम करेगा, तो ओवरऑल जो काम होगा वो आपका चार होगा प्लस का, यानी कि ओवरऑल जो काम हुआ प्लस के चार हुए, कराना कितना है साठ, तो साठ काम को चार क्षमता से कराने के लिए कितना समय लगेगा, आंसर आ जाएगा हमारा पंद्रह। क्वेश्चन हमारा मिनट में है तो आंसर भी हमारा किसमें आएगा, मिनट में आएगा। तो आंसर जो होगा हमारा पंद्रह मिनट होगा। ऑप्शन नंबर ए हमें पंद्रह मिनट दिया है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो पहले क्वेश्चन का जो हमारा आंसर है वो पंद्रह मिनट हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से आप कुछ खाली करने वाले नल और कुछ भरने वाले नल जो साथ काम कर रहे हो आप उसे भी इजीली कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है हमारा, नल ए किसी टंकी को या होज को, देखिए होज आ जाए या टंकी आ जाए बात एक ही है। नल ए किसी होज को 60 मिनट में तथा नल बी उसे 75 मिनट में भरता है, मतलब ए और बी दोनों भरने वाले पाइप हैं। तीसरा नल सी उसको खाली करता है, तो तीसरा नल जो है वो क्या है, खाली करने वाला नल है। तीनों नलों को एक साथ खोल देने पर होज 50 मिनट में भर जाता है। तो बताइए खाली करने वाला नल पूरी टंकी को कितने समय में खाली कर देगा। चलिए एफिशिएंसी निकालते हैं हम इनकी। ए कितना समय ले रहा है, 60 मिनट। बी कितना समय ले रहा है, पचास मिनट। जबकि जब तीनों काम कर रहे हैं A plus B plus C, और जबकि आपको पता है सी खाली करने का काम कर रहा है, तो समय कितना लगता है? तो ये पचास नहीं है, बी का है आपका पिछहत्तर मिनट। बी कितना समय ले रहा है? पिछहत्तर मिनट ले रहा है, और जब तीनों काम करते हैं तो समय कितना लगता है? पचास मिनट लगता है। तो तीनों की क्षमता कितनी आ जाएगी अब आपकी? तो साठ, पिछहत्तर और पचास का जो एलसीएम बनेगा, देखो एलसीएम बनेगा इसका तीन सौ, क्योंकि पिछहत्तर चौका तीन सौ, साठ पंजे तीन सौ और पचास गुना छह तीन सौ। तो ए की क्षमता पांच यूनिट, पिछहत्तर चौका तीन सौ, बी की क्षमता चार यूनिट और पचास गुना छह तीन सौ। A plus B plus C की क्षमता कितनी हो जाएगी? छह। अब आप कहोगे कि सर इसमें हम सी की क्षमता कैसे निकालें, क्योंकि ये देखो, देखो A plus B plus C की क्षमता है जिसमें ए प्लस बी प्लस में काम करते हैं और सी आपका माइनस में काम करता है। तो आप मुझे बताओ जब ए अकेला काम कर रहा है तो काम कितना करता है? पांच यूनिट। जब बी अकेला काम करता है तो काम कितना करता है? चार यूनिट। अगर मैं ए प्लस बी को जोड़ दूं तो कितना हो जाएगा? नौ यूनिट हो जाएगा। जैसे ही उनके साथ सी लग जाता है जो कि खाली करने का काम करता है, तो ए प्लस बी की क्षमता घट के कितनी रह जाती है? छह रह जाती है। थी कितनी? नौ। तो नौ क्षमता को छह बनाया, किसने बनाया? सी ने बनाया। तो यानी कि सी की क्षमता कितनी है? माइनस के तीन। सिंपल है भाई, सी की क्षमता कितनी आ जाएगी? माइनस के तीन। अब काम कितना कराना है हमें? तीन सौ। तो तीन सौ काम को तीन क्षमता से सी कितने समय में कर देगा? तीन एकम तीन, यानी कि आंसर आ जाएगा हमारा सौ मिनट। कि अगर भरे हुए टैंक में, ये तो कह रहा है कि खाली करने वाला नल पूरी टंकी को कितने समय में खाली कर देगा, तो भरे हुए टैंक में अगर हम खाली करने वाले नल को चला दें तो उसे वो सौ मिनट में खाली कर देगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर होगा, जो कि है आंसर सौ मिनट। आशा करता हूं, उम्मीद करता हूं आपको ये चीजें समझ आ रही होंगी। जो भी आपका डाउट क्वेरी है आप इजीली पूछ सकते हैं और आप कोई भी कमेंट कीजिए, आपको कोई भी क्वेरी हो आपका सॉल्यूशन जरूर कराया जाएगा। आपका कोई डाउट होता है, कोई क्वेश्चन रहता है आपका, तो आप कमेंट बॉक्स में उसे लिख के भेज सकते हैं। उसका सॉल्यूशन आपको नेक्स्ट वीडियो में या तो प्रोवाइड करा दिया जाएगा या कमेंट में ही उसका आंसर आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा विद सॉल्यूशन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह, यानी कि आज का हमारा तीसरा क्वेश्चन रहेगा। ये कह रहा है नल ए किसी टंकी को पांच घंटे में तथा नल बी उसे बीस घंटे में भर सकता है। दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाता है, परंतु टंकी में छेद होने के कारण इसे भरने में तीस मिनट अधिक समय लगते हैं। यदि टंकी पानी से पूरी भरी हुई हो तो छेद द्वारा खाली होने में कुल कितना समय लगेगा। अब देखिए क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, नल ए किसी टंकी को पांच घंटे में तथा नल बी उसे 20 घंटे में भर सकता है। दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाता है, परंतु टंकी में छेद होने के कारण इसे भरने में 30 मिनट अधिक समय लगता है। अब देखिए हम कैसे करेंगे। पहले तो इसका एलसीएम अगर हम ले तो एलसीएम कितना आ जाएगा, इनका 20 ही आ जाएगा, तो पांच चौक बीस और चार पंजे बीस, ठीक है, सॉरी बीस एकम बीस, पांच चौक बीस, बीस एकम बीस, तो क्षमता कितनी आ गई इनकी, पांच। अगर टंकी में छेद ना होता तो 20 यूनिट काम को करने में पांच क्षमता से उन्हें केवल चार घंटे लगते। लगते कि नहीं? कि अगर टंकी में छेद ना होता तो टंकी कितने समय में भर जाती, चार घंटे में भर जाती, लेकिन छेद होने के कारण उसे तीस मिनट अधिक समय लगा। तो यानी कि टंकी कितने समय में भरी, चार सही एक बटा दो घंटे में, यानी कि हम कह सकते हैं नौ बटे दो घंटे में। तो अब हम इसका दोबारा से एलसीएम भी ले सकते हैं कि भाई ए अगर अकेले काम करता है तो पांच घंटे लगते हैं, बी अगर अकेले काम करता है तो बीस घंटे लगते हैं, और A plus B plus C काम करते हैं, जबकि सी क्या है, खाली करने वाला है, तो नौ बटे दो घंटे लगते हैं। तो एलसीएम कितना आएगा आपका, एलसीएम आएगा आपका बीस, नौ और पांच का एलसीएम आएगा आपका एक सौ अस्सी, क्योंकि बीस और नौ में कुछ भी कॉमन नहीं है, तो एलसीएम हमारा एक सौ अस्सी बन जाएगा। पांच से काटेंगे पांच तिया पंद्रह, पांच छंग तीस, बीस से काटेंगे बीस निम्मा एक सौ अस्सी, नौ से काटेंगे बीस और बीस दूनी चालीस। अब देखिए अकेले ए की क्षमता छत्तीस, अकेले बी की क्षमता नौ, ठीक है, ये छत्तीस ये नौ, तो दोनों की मिला के कितनी हो गई पैंतालीस। जैसे ही सी काम कर रहा है उनके साथ क्षमता कितनी रह गई चालीस, तो कितने की कमी आई, पांच की। किसकी वजह से आई, सी की वजह से आई, तो सी की क्षमता कितनी है पांच, काम कितना कराना है एक सौ अस्सी, तो एक सौ अस्सी काम को पांच क्षमता से सी कितने दिन में कर देगा या कितने समय में कर देगा, पांच तिया पंद्रह और पांच छंग तीस, छत्तीस घंटे। सी अकेला इस टंकी को छेद या फिर छेद जो है, क्योंकि देखो सी तो हमने छेद को मान रखा है, तो छेद द्वारा टंकी खाली होने में कितना समय लगेगा, छत्तीस घंटे का, सॉरी छत्तीस घंटे का समय लगेगा। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर होगा, छत्तीस घंटे। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार हमारा आज का क्वेश्चन कह रहा है दो नल एक टंकी को क्रमशः तीन तथा चार घंटे में भर सकते हैं तथा निकास नल उसको दो घंटे में खाली कर सकता है। मतलब तीन नल हैं, एक तीन घंटे में भरता है, एक चार घंटे में भरता है, तथा जो निकास नल है उसे दो घंटे में खाली कर सकता है। यदि तीनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने समय में पूर्णतः भर जाएगी। चलिए पिछले अभी हमने क्वेश्चन किया था, ये बिल्कुल वही क्वेश्चन है। <clears throat> नल ए तीन घंटे में भरता है, नल बी चार घंटे में भरता है, जबकि नल सी से दो घंटे में खाली कर देता है। तो एलसीएम कितना आएगा? तीन, चार और दो का, तीन, चार और दो का जो एलसीएम आएगा वो आएगा आपका बारह। तो तीन चौक बारह, चार तिया बारह और दो छिक्का बारह। ठीक है, एलसीएम कितना आया हमारा? बारह। ए की क्षमता कितनी है? चार, भरने का काम कर रहा है। बी की क्षमता कितनी है? तीन, भरने का काम कर रहा है, लेकिन सी की क्षमता कितनी है आपकी? छह, जो कि काम कर रहा है खाली करने का। तो ए प्लस बी कितना हो जाएगा? सात। सी कितना है? माइनस के छह। तो जब तीनों को एक साथ काम करेंगे तो ओवरऑल काम कितना होगा? प्लस का एक काम होगा। काम कितना कराना है हमें? बारह। तो बारह बटे एक आंसर आ जाएगा मेरा बारह। घंटे में है तो आंसर भी घंटे में आएगा। ऑप्शन नंबर डी मेरा राइट आंसर हो जाएगा बारह घंटे। तो राइट आंसर क्या है हमारा? बारह घंटे। कि अगर तीनों को एक साथ खोल दिया जाए तो हमारा जो टैंक है या टंकी है वो कितने समय में भर जाएगी? कुल बारह घंटे में भर जाएगी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दो पाइप ए और बी अलग अलग किसी टंकी को क्रमशः 45 मिनट और 60 मिनट में भर सकते हैं। यदि टंकी की तली में उसको खाली करने के लिए एक तीसरा पाइप भी लगा हुआ है, यदि तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी 50 मिनट में भर जाती है। अकेले तीसरा पाइप उस टंकी को कितने समय में खाली, सॉरी, कितने समय में भर देगा? अकेले तीसरा पाइप उस टंकी को कितने समय, देखिए भर देगा नहीं होगा, यहाँ पे खाली कर देगा होगा, क्योंकि तीसरा पाइप जो है वो खाली करने वाला है, तो यहाँ पे क्या आएगा आपका? खाली कर देगा, खाली कर देगा। चलिए क्वेश्चन करते हैं, कोई बात नहीं, लैंग्वेज में हो जाता है। पाइप ए भरने का काम कर रहा है, कितना, कितना समय लेता है? 45 मिनट। पाइप बी भरने का काम कर रहा है, कितना समय लेता है? 60 मिनट। एक तीसरा पाइप लो, यदि तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाता है टंकी 50 मिनट में भर जाती है। यानी कि अगर हम A plus B plus C को खोलते हैं तो टंकी कितने मिनट में भर जाती है? 50 मिनट में। एलसीएम कितना आएगा हमारा? 50, 60 और 45 का। 45, 50 और 60 का एलसीएम आएगा आपका पैंतालीस, पचास और साठ, आपका ये बन जाएगा पांच या पंद्रह चौका साठ, ये बन जाएगा पच्चीस दूनी पचास और ये बन जाएगा नौ पंजे पैंतालीस। तो पच्चीस पच्चीस निमा दो सौ पच्चीस और दो सौ पच्चीस गुना चार, दो सौ चौका आठ सौ, पच्चीस चौका सौ, नौ सौ। एलसीएम आएगा हमारा नौ सौ। ठीक है, ये जो एलसीएम निकालने का तरीका है मैंने कल भी बताया था, हमने पूरा चैप्टर किया हुआ है एलसीएम एचसीएफ, वहां से जाके आप इसको सीख सकते हैं। पूरा PLAYLIST पड़ा हुआ है, आप जाके चैनल पे अगर सर्च करेंगे या आप सर्च में भी डाल देंगे कि LCM HCF by Vivek sir, तो भी आपके सामने आंसर आ जाएगा, वीडियो आ जाएगी आपकी, वहां से आप देख सकते हैं। तो पैंतालीस दूनी नब्बे यानी कि एक ही क्षमता है बीस, साठ एकम साठ और साठ पंजे तीन सौ, और पचास से काटेंगे पचास एकम पचास, पचास अट्ठे चार सौ। तो आपको पता है जब ए अकेले काम कर रहा है तो बीस क्षमता है, बी अकेले काम कर रहा है तो पंद्रह क्षमता है, और जब तीनों काम कर रहे हैं तो क्षमता कितनी रह जाती है अट्ठारह। तो अगर हम जोड़ दें तो बीस और दस तीस, पैंतीस, पैंतीस में अट्ठारह रह गई अब, तो यानी कि कम कितनी हुई सत्रह, भाई सत्रह कम हो गई। क्यों? क्योंकि भाई सी जो है वो खाली करने का काम करता है, तो सी की क्षमता कितनी है सत्रह, एलसीएम कितना है हमारा नौ सौ, तो नौ सौ बटे, क्योंकि हमसे ये पूछ रहा है कि अकेले तीसरा पाइप उस टंकी को कितने समय में खाली कर देगा, क्योंकि तीसरे पाइप की बात कर रहा है और तीसरा पाइप जो है वो खाली करता है। चलिए नौ सौ बटे सत्रह, तो आंसर आएगा हमारा, देखिए ऑप्शन शायद मुझे लग रहा है इसके सारे ही गलत हैं, तो सत्रह चौका अड़सठ, सत्रह पंजे पिचासी, बचा कितना पांच, सत्रह दूनी चौंतीस, और बचा कितना आ गया आपका चौंतीस छह चालीस, सोलह बटे सत्रह। तो आंसर जो आएगा वो आएगा बावन सही सोलह बटे सत्रह मिनट। तो ऑप्शन यहाँ पे सारे ही गलत हैं तो इनको हम स्किप करते हैं ऑप्शनों को। तो आंसर जो होगा हमारा बावन सही सोलह बटे सत्रह, या हम कह सकते हैं नौ सौ बटे सत्रह मिनट। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा हमारा बावन सही सोलह सही सोलह बटे सत्रह मिनट। या फिर हम इसको अगर एग्जामिनर थोड़ा सा रहम करेगा तो वो यहीं पे छोड़ देगा नौ सौ बटे सत्रह मिनट पे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर बीस, दो पाइप किसी टंकी को क्रमशः पंद्रह तथा बारह घंटे में पानी से भर सकते हैं। तो दो पाइप हैं, पाइप नंबर एक भरता है आपका पंद्रह घंटे में, पाइप नंबर दो भरता है आपका बारह घंटे में, भरने का काम कर रहे हैं। एक तीसरा पाइप इस टंकी को चार घंटे में खाली कर सकता है।
एक तीसरा पाइप है जो कि खाली करने का काम करता है और कितने घंटे में खाली कर देता है? चार घंटे में खाली करता है। यदि इन तीनों पाइपों को क्रमशः आठ, नौ तथा ग्यारह बजे सुबह को खोला जाए तो टंकी कितने बजे तक पूर्णतः खाली हो जाएगी? ठीक है, चलिए पहले हम इनकी क्षमता निकाल लेते हैं। पंद्रह, बारह और चार का एलसीएम जो आएगा वो आएगा आपका पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह चौका साठ। एलसीएम कितना आ जाएगा हमारा? साठ आ जाएगा। तो क्षमता एक की फर्स्ट वाले की चार, बारह पंजे साठ, और जब हम तीसरे की निकाल रहे हैं तो तीसरे की क्षमता कितनी है? पंद्रह। और तीसरे की क्षमता कैसी है? खाली करने वाली, क्योंकि तीसरा पाइप आपका खाली कर रहा है। लेकिन क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिए, इन तीनों पाइपों को क्रमशः, आप यहां से क्वेश्चन देखेंगे, आठ, नौ और ग्यारह, मतलब हमने आठ बजे, देखिए तीन टाइम दे रखे हैं मुझे, आठ, नौ और ग्यारह। आपको पता है आठ बजे से लेके नौ बजे तक केवल पहला पाइप काम करेगा, क्योंकि पहला पाइप आठ बजे खुला है, दूसरा पाइप नौ बजे खुला है और तीसरा पाइप आपका ग्यारह बजे खुला है। तो आठ बजे से नौ बजे तक यानी कि एक घंटे तक आपका केवल पाइप वन काम करेगा, जो कि काम करता है चार। तो एक घंटे में कितना काम करेगा? चार गुना एक, यानी कि इसने चार लीटर पानी भर दिया। अब नौ बज गए हैं, दूसरा पाइप भी खुल गया। नौ बजे से लेके ग्यारह बजे तक कितने घंटे? दो घंटे। काम कौन कौन करेंगे? पहला भी करेगा और दूसरा भी करेगा, और पहले और दूसरे की क्षमता मिलके कितनी हो जाएगी? नौ। तो यानी कि हम कह सकते हैं नौ गुना दो अट्ठारह लीटर पानी इन्होंने ग्यारह बजे तक इन दोनों ने भर दिया, नौ से ग्यारह बजे तक। अगर हम टोटल देखें, क्योंकि अब ग्यारह बज जाएंगे, ग्यारह बजते ही तीसरा पाइप भी खुल जाएगा और तीसरा पाइप जो है वो माइनस में पंद्रह काम करता है, जबकि इनकी क्षमता जुड़ के कितनी होती है? नौ। यानी कि हमें पता चल जाएगा ग्यारह बजे के बाद काम होगा माइनस में। कितना माइनस में होगा? माइनस के छह। क्यों? क्योंकि ए और बी या फर्स्ट और सेकंड की क्षमता का योग कितना है? नौ। थर्ड वाले की अकेले की क्षमता का योग कितना है? माइनस में पंद्रह। अब नौ प्लस का है, पंद्रह माइनस का है, तो काम किस में होगा? माइनस में छह में। अब काम होगा क्या? जितना काम उन्होंने भरा है या टंकी जितनी भरी है वही तो काम होगा। तो अट्ठारह और चार बाईस लीटर। टंकी में अभी जो पर्याप्त पानी है वो बाईस लीटर है। किस क्षमता से निकालना है? छह की क्षमता से। तो अगर हम सोल्व करें, छह तिया अट्ठारह, चार तीन सही चार बटे छह, और इसे अगर मैं मिनट में कन्वर्ट करूंगा तो छह सात छह दही साठ हो जाएगा। तीन घंटे चालीस मिनट में वो टंकी पूरी तरह से खाली हो जाएगी। कब? जब तीसरे पाइप ने काम करना शुरू करा है, यानी कि ग्यारह बजे से। अब हमसे क्या पूछा है, कितने बजे? तो अगर मैं ग्यारह बजे में तीन घंटे चालीस मिनट ऐड कर दूं तो आपको पता है ग्यारह और तीन कितने हो जाएंगे, चौदह, और ये चालीस, और चौदह चालीस क्या होता है हमारा दो चालीस पीएम, यानी कि दो बज के चालीस मिनट पीएम पर हमारी जो टंकी है वो पूर्णतः खाली हो जाएगी। ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर होगा, दो चालीस पीएम। तो उम्मीद करता हूं आपको चीजें समझ आ रही होंगी। अगर नहीं समझ आ रही हैं तो मैं बार बार आपसे बोलता हूं कि आप कमेंट कर सकते हैं या वीडियो को रिवर्स करके देख सकते हैं। और आप अगर हमारे Telegram चैनल से नहीं जुड़े हैं तो हमारे Telegram चैनल से जुड़ जाइए। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे ताकि आपको सभी वीडियोस का अपडेट्स यहाँ पे मिलता रहे। इस चैनल पे आपको Maths और Reasoning के अलावा भी Gs, Hindi या जो भी सब्जेक्ट आपका कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आता है वो सब वीडियोस आपको यहाँ पे डे बाय डे प्रोवाइड की जाती हैं। यहाँ पे कोई भी ऐसा दिन नहीं है जहां से वीडियो को मिस किया जाए। तो डेली आपको एक वीडियो मैथ का, एक वीडियो जीके का, सारे सब्जेक्ट आपको पैरेलल यहाँ पे मिल रहे हैं। तो अगर आपको कंटेंट हमारा पसंद आ रहा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और हमारा भी हौसला बढ़ाएंगे ताकि हमें भी Motivation मिलता रहे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है हमारा, किसी टैंक को दो पाइप ए तथा बी अलग अलग क्रम से तीन घंटे तथा तीन घंटे पैंतालीस मिनट में भर सकते हैं। तीसरा पाइप सी पूरे भरे हुए टैंक को एक घंटे में खाली कर सकता है। जिस समय टैंक पानी से आधा भरा था तीनों पाइप खोल दिए गए। कितने समय पश्चात टैंक पूर्णतः खाली हो जाएगा? चलिए यहां भी देखो, पाइप ए है जो तीन घंटे में, पाइप बी है जो तीन घंटे पैंतालीस मिनट में। तो पैंतालीस मिनट कितना होता है, पैंतालीस बटे साठ, पंद्रह तीन पैंतालीस, पंद्रह चौका साठ, यानी कि तीन सही तीन बटे चार घंटे, चार तिया बारह और तीन पंद्रह बटे चार घंटे। यानी कि पाइप बी कितने समय में भरता है, पंद्रह बटे चार घंटे में। और पाइप सी भरे हुए टैंक को एक घंटे में खाली कर देता है। तो सी की जो समय है वो कितना है, एक घंटे। और सी कैसा है, खाली करने वाला। तो तीन पंद्रह और एक का एलसीएम आप कह दोगे पंद्रह ही आ जाएगा। तो ए की क्षमता तीन पंजे पंद्रह, बी की क्षमता पंद्रह एकम पंद्रह और चार की गुना हो जाएगी, और सी की क्षमता आ जाएगी आपकी पंद्रह। ठीक है। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जिस समय टैंक पानी से आधा भरा हुआ है, तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया गया, कितने समय में टैंक खाली तो होना है। देखिए ए की क्षमता पांच है प्लस की, बी की क्षमता है चार प्लस की, तो दोनों का योग कितना हो जाएगा नौ। जबकि सी की अकेले की क्षमता पंद्रह है तो वही माइनस में छह काम होगा। लेकिन इस बार उसने कहा है कि टैंक आधा भरा हुआ है, तो मुझे बताओ पंद्रह का आधा कितना, साढ़े सात, साढ़े सात लीटर पानी को छह की क्षमता से निकालना है। तो अगर मैं पॉइंट हटाऊं तो जीरो आ जाएगा।
पंद्रह चौका साठ, पंद्रह पंजे पिछहत्तर, चार एकम चार और एक बटे चार घंटे, क्योंकि घंटे में है क्वेश्चन, एक सही एक बटा चार घंटे कितना होता है, एक घंटा पंद्रह मिनट, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मेरा राइट आंसर इस क्वेश्चन का, एक घंटा पंद्रह मिनट। तो इस तरीके के क्वेश्चन भी देखिए, जितने भी मैं आपको क्वेश्चन करा रहा हूं वो सारे के सारे कहीं ना कहीं आपके किसी ना किसी एग्जाम में जरूर पूछे गए हैं। सारा का सारा क्वेश्चन जो मैं आपको कराता हूं वो सारा प्रीवियस ईयर है, इसीलिए मैं आपसे कहूंगा कि आपको कहीं ना कहीं पूरी वीडियो देखनी है ताकि आपको चीजें इजीली, उसके बाद Delhi police चीजें आपको पूरी तरह से समझ आ जाएं। ठीक है, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टाइप की तरफ जो कि रहने वाला है टाइप नंबर चार। और अगर आपको देखिए प्रैक्टिस करनी है, किसी भी किताब से प्रैक्टिस करनी है, तो मैं आपको प्रेफर करूंगा एच डी यादव। आप कहोगे हर वीडियो में मैं एच डी यादव को ही क्यों बोलता हूं, देखिए ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, मैं आपको केवल जो मुझे अच्छी लगती है किताब मैं उसी को प्रेफर करता हूं, क्योंकि बच्चा इससे आसानी से सीख जाता है। और मैंने आपको शायद इसके अलावा जो ऑप्शन दिया है वो मैंने कहा है कि अगर आपको मैथ आता है तो आप एक्स वाई जेड कोई सी भी किताब प्रेफर कर सकते हैं, फिर मैं आपको कोई स्पेशल किताब रिकमेंड नहीं करूंगा। केवल ये जो एच डी यादव की किताब है ये फ्रेशर बच्चों के लिए, फ्रेशर बच्चे के लिए ये रामबाण हो जाएगी, उसे गणित आसानी से समझ में आने लगेगा। चलिए टाइप नंबर चार क्या है हमारा, टाइप नंबर चार कह रहा है, अब देखिए ये जो टाइप वाइज मैं क्वेश्चन आपको करा रहा हूं ये सब आपके एच डी यादव की किताब में रहते हैं टाइप वाइज, तो आपको वहां से इजीली आप, जैसे मैंने आपको चार पांच क्वेश्चन कराए, आपने दस पंद्रह क्वेश्चन एक्सरसाइज से किए, तो यही है आपका कंसेप्ट मजबूत होता चला जाता है। तो इसलिए मैं इस किताब को प्रेफर करता हूं, और कोई इसमें मेरा कोई लालच नहीं है, कोई पेड प्रमोशन नहीं है, मैं केवल आपकी भलाई के लिए ही इसे बोलता हूं। टाइप नंबर चार क्या आ रहा है, जब बीच में ही किसी नल को बंद कर दिया जाए या खोल दिया जाए, मतलब काम चल रहा होगा बीच में या तो कोई एक्स्ट्रा नल खोल दिया जाएगा या एक्स्ट्रा नल बंद कर दिया जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, पहला क्वेश्चन है एक टब को नल ए बारह मिनट में तथा नल बी पंद्रह मिनट में भर सकता है, यदि दोनों को एक साथ खोल दिया जाए और तीन मिनट बाद ए को बंद कर दिया जाए तो शेष टब को नल बी कितने मिनट में भर देगा। चलिए क्वेश्चन करते हैं। सबसे पहले हमें क्षमता निकालनी होगी इनकी, तो आपको पता है ए बारह मिनट में भर देता है और बी आपका पंद्रह मिनट में भर देता है, दोनों को एक साथ खोल दिया जाए। चलो पहले क्षमता निकालते हैं, बारह और पंद्रह का एलसीएम जो आएगा वो साठ ही आएगा, बारह पंजे साठ, पंद्रह चौका साठ। यदि दोनों को एक साथ खोल दिया जाए और तीन मिनट बाद, मतलब तीन मिनट तक दोनों ने सात काम करा है, दोनों साथ काम करेंगे तो ए प्लस बी की क्षमता का योग कितना हो जाएगा, पांच और चार नौ। कितने घंटे या कितने मिनट काम कर रहे हैं, तीन मिनट काम कर रहे हैं, तो कितना काम कर देंगे, नौ तिया सत्ताईस। अब शेष काम कितना बचेगा हमारा, शेष कार्य हो जाएगा हमारा साठ माइनस सत्ताईस, कितना बचेगा आपका? तैतीस। अब तो शेष टब को नल बी यानी कि नल ए चला गया, अब बी की क्षमता कितनी है? चार, तो शेष काम को नल बी द्वारा या शेष टब को नल बी द्वारा जो भरा जाएगा आठ सही एक बटा चार मिनट में पूरा भर दिया जाएगा। अब ऑप्शन क्या क्या है? तैंतीस बटे चार, दस, बारह, तैंतीस बटे आठ। तो तैंतीस बटे चार हमारा ऑप्शन मिल रहा था, तो तैंतीस बटे चार हमारा क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। आंसर है हमारा तैंतीस बटे चार मिनट, या हम कह सकते हैं आठ सही एक बटे चार मिनट। तो यहाँ पे देखिए नल ए को बीच में ही बंद कर दिया गया था, ऐसी कभी-कभी नल बी को बंद करेंगे। तो इसी तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में भी पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दो नल किसी होज को क्रमशः छह तथा आठ घंटे में भरते हैं। दो नल किसी होज को क्रमशः छह तथा आठ घंटे में भरते हैं, दोनों को एक साथ खोल दिया गया। पहले नल को कितने घंटे बाद बंद किया जाना चाहिए कि पूरा होज चार घंटे में भर जाए? ठीक है, क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमसे कि पहले नल को कितने घंटे बाद बंद किया जाना चाहिए कि पूरा होज चार घंटे में भर जाए। अब दो नल हैं, मान लो ए नल छह घंटे में भरता है और बी नल आपका आठ घंटे में भरता है, तो एलसीएम कितना आ जाएगा आपका? चौबीस आ जाएगा, छह चौक चौबीस, चार क्षमता ए की और आठ दिया चौबीस, तीन क्षमता बी की। अब देखिए क्वेश्चन को यहाँ पे ध्यान से समझो। देखिए इसमें दो तरीके के क्वेश्चन बन, बनते हैं आपके। यहां से अगर मैं भाषा की बात करूं तो पहली भाषा तो आपकी यही रहेगी, पहले नल को कितने घंटे बाद बंद किया जाए। ठीक है, एक भाषा आएगी आपकी कि पहले नल को कितने घंटे पहले बंद किया जाना चाहिए कि टंकी पूरा चार घंटे में भर जाए। तो अभी तो हमसे बाद वाला पूछा है, तो हम क्या करेंगे, आपको पता है जो नल कौन सा बंद कर रहा है, पहले वाले को यानी कि नल ए को बंद करना है, कितने घंटे बाद बंद करना है ये अभी हमें नहीं पता है, लेकिन आपको पता है कि नल बी तो पूरे समय के लिए कार्य कर रहा है और नल बी जब पूरे समय के लिए कार्य कर रहा है और चार घंटे में हमारा काम पूरा हो रहा है, तो अकेले बी ने कितना काम करा होगा, बी द्वारा किया गया कार्य। अब बी द्वारा किया गया कार्य कितना है? तीन क्षमता है, चार घंटे तक काम करा है तो कितने घंटे काम करा उसने? सॉरी, कितना काम करा? बारह। यानी कि बारह यूनिट पानी अकेले नल बी ने भर दिया। टोटल कितना है? चौबीस। अब बचा काम किसका? ए का ही बच रहा है कि भाई ए जितनी देर तक काम करके गया होगा वही काम रह गया, क्योंकि ए ने बी तो हमारा लास्ट तक काम कर रहा है, वो हमने करा लिया। अब 24 में से अगर 12 काम बी ने करा है तो बचा हुआ काम 12 किसने करा होगा? ए ने। अब ए की क्षमता कितनी है? चार, काम कराना है 12, तो चार क्षमता से 12 काम कराने के लिए उसे कितना समय लगेगा? तीन घंटे लगेंगे। मतलब अगर हम ए को तीन घंटे बाद बंद कर दें तो हमारी टंकी चार घंटे में पूरी भर जाएगी। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर सी, तीन घंटे में हम ए को बंद कर देंगे या तीन घंटे बाद अगर हम ए को बंद कर देंगे तो हमारी टंकी चार घंटे में पूरी भर जाएगी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 24, नल ए किसी टंकी को 10 घंटे में तथा नल बी उसे 8 घंटे में भर सकता है। दोनों को एक साथ खोल दिया जाता है। कितने घंटे पहले? देखिए मैं लास्ट क्वेश्चन में बता रहा था आपसे कि भाई कई बार आपसे कितने घंटे पहले या कितने घंटे बाद वाली कुछ कंडीशन पूछ ली जाती है। आप कह रहा है देखो कितने घंटे पहले दूसरे नल को बंद करें कि पूरी टंकी पांच घंटे में भर जाए। अब देखो इसके मैं आपको दो तरीके बताऊंगा, ठीक है। पिछले वाले का तो मैंने एक ही तरीका बताया था, इसके लेकिन मैं आपको दो तरीके बताऊंगा। एक वो होगा जिसमें आपको माइनस करना पड़ेगा, एक वो होगा जिससे आपका डायरेक्ट आंसर आएगा। तो अगर हम मेथड वन की बात करें तो सबसे पहले तो हमें एलसीएम ही लेना है कि तो नल ए दस घंटे में भरता है, नल बी आपका आठ घंटे में भरता है। तो एलसीएम कितना आएगा? आठ पंजे चालीस, दस चौक चालीस, तो एलसीएम कितना आ जाएगा हमारा चालीस। तो ए की क्षमता कितनी है? चार, बी की क्षमता कितनी है हमारी? पांच। अब कह रहा है कितने घंटे पहले दूसरे नल को बंद करें कि पूरी टंकी पांच घंटे में। देखिए दूसरे नल को बंद कर रहा है कितने घंटे पहले, देखिए कोमा लगा लेना, कंफ्यूज नहीं होना है, कितने घंटे पहले दूसरे नल को बंद करना है, ठीक है, यानी कि नल बी हमें बंद करना है। तो ए तो लास्ट तक काम कर रहा है, तो अगर हम कहें कि ए द्वारा किया गया कार्य कितना होगा, या हम इधर कर लेते क्योंकि हमें दो मेथड करने हैं इसके, तो ए द्वारा किया गया कार्य कितना, ए द्वारा किया गया कार्य कितना होगा? ए की क्षमता कितनी है? चार। टंकी कितने घंटे में भर रही है? पांच घंटे में। चार पंजे बीस, यानी कि उसने जो काम किया है वो बीस यूनिट काम करा है। बचा कितना? चालीस। तो ये कौन करके गया होगा? इसे बी करके गया होगा। कितनी क्षमता है? पांच। तो अगर पांच क्षमता से बी ने बीस काम करा तो कितने घंटे काम करके गया वो? चार घंटे। भाई ये तो काम उसके द्वारा किया गया है। हमसे पूछा क्या है कितने घंटे पहले, तो आपको पता है काम कितने घंटे में समाप्त हुआ? पांच घंटे में। बी कित, बी कितनी देर तक काम करके गया? चार घंटे तक। तो अगर मैं पांच घंटे में से चार घंटे घटा दूं तो आंसर क्या आएगा मेरा? एक घंटा पहले। तो अगर हम एक घंटा पहले बी को बंद कर देंगे तो हमारी टंकी पांच मिनट में भर जाएगी, पांच घंटे में भर जाएगी। अब मैं आपसे कह रहा था कि इसके हम मेथड दो भी समझेंगे। देखिए जब आपको किसी क्वेश्चन में कितने घंटे पहले काम बंद करने के लिए बोला जाए, मतलब किसी पाइप को काम होने से पहले बंद करना हो, तो उस केस में हम क्या करेंगे, हम दोनों से लास्ट तक काम कराएंगे। जैसे आपको पता है नल ए दस घंटे में और नल बी आपका आठ घंटे में काम कर देता है। एलसीएम कितना आ जाता है? चालीस। ए की क्षमता चार और बी की क्षमता पांच। अब मैं कहूं कि भाई दोनों एक साथ काम शुरू करते हैं, दोनों एक को एक साथ खोला गया, कितने घंटे पहले दूसरे नल को बंद करें, तो हम दूसरे नल को बंद कर ही नहीं रहे। काम कितनी देर में हो रहा है? पांच घंटे में। तो मुझे बताओ नौ क्षमता से दोनों साथ मिलके कितना काम करेंगे पांच घंटे में? पैंतालीस। जबकि हमें कितना कराना है? चालीस। तो सिंपल सी बात है, ज्यादा काम हो गया। कितना ज्यादा हुआ? पैंतालीस में से चालीस घटाएंगे, आप कह दोगे कि जी पांच ज्यादा हुआ। अब ये किसकी वजह से हुआ? ये बी की वजह से हुआ, क्योंकि बी को तो छोड़ के जाना था। तो बी कितना काम ज्यादा कर रहा है? पांच। क्षमता कितनी है उसकी? पांच। तो पांच से पांच को काटेंगे, यानी कि बी ने कितने घंटे ज्यादा काम किया? एक घंटा ज्यादा काम किया, मतलब उसे हमें एक घंटे पहले बंद कर देना था। तो यहां से जो ये मेथड टू है, ये पहले वाले जो कंडीशन आएगी कितने घंटे पहले वाली, इसमें इसका जो डायरेक्ट आंसर है इससे आएगा, और कितने घंटे बाद वाला जो है उससे आपका जो मेथड वन है वो आपका डायरेक्ट आंसर देता है कि कितने घंटे बाद अगर पूछता तो चार घंटे, क्योंकि मुझसे पहले पूछा है तो मैंने पांच में से चार को माइनस करके इसका आंसर दिया है। ठीक है, तो अगर आपसे कितने घंटे पहले की क्वेश्चन पूछा जाए तो मेथड टू का यूज करो, कितने घंटे बाद का पूछा जाए तो मेथड वन का यूज करो। तो दोनों तरीके से आपका अलग अलग आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं चीजें समझ आई होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है हमारा, दो पाइप ए तथा बी।
दो पाइप ए तथा बी एक होज को क्रम से 30 तथा 40 मिनट में भर सकते हैं। दोनों पाइपों को एक साथ चालू किया जाता है। यदि हो 24 मिनट में पूरा भरना हो तो दूसरे पाइप को कितने समय बाद बंद करना होगा? अब देखिए बाद पूछा है ना, तो हम क्या करेंगे, अलग अलग काम करा लेंगे। ए 30 मिनट में काम कर देता है और बी 40 मिनट में काम करता है। एलसीएम कितना आएगा, 30 दूनी 60, तीस चौका 120, 40 दिया 120। तो एलसीएम कितना आ जाएगा हमारा 120। ए की क्षमता 4 है, बी की क्षमता कितनी आ जाएगी आपकी 40 दिया 120। यदि हो 24 मिनट में पूरा भरना हो तो दूसरे नल को, तो दूसरे नल को बंद करना है। बात वही आती है, पहला तो लास्ट तक काम करेगा। क्षमता कितनी है 4, कितने मिनट में टैंक भरना है 24 मिनट में, चौबीस चौका छियानवे, मतलब छियानवे काम अकेले ए ने करा। कितना है टोटल 120 है, तो बचा कितना, बचा कितना छियानवे, चार सौ चौबीस काम बचा। 24 काम को कौन करेगा अब, बी काम करेगा। कितने घंटे में कर लेगा, 8 घंटे में। तो कितने घंटे बाद बंद किया उसे हमने, 8 घंटे बाद किया। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। और मिनट में है तो हमारा क्वेश्चन का आंसर भी किसमें आएगा, क्योंकि देखिए यूनिट का आपको ध्यान रखना है, घंटे हैं तो घंटे और मिनट है तो मिनट, तो हमारा यहाँ जो आंसर आएगा वो मिनट में आएगा। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही है। अगर देखो इसी क्वेश्चन में कितने घंटे या कितने समय पहले अगर पूछता तो हम क्या करते, फिर हम 24 में से इस 8 को घटा देते, कितना आ जाता हमारा 16। कि 16 मिनट बाद अगर हम 16 मिनट पहले अगर हम बी को बंद कर दें तो हमारी टंकी 24 मिनट में पूरी भर जाएगी। लेकिन अभी हमसे केवल बाद वाला पूछा है तो बाद वाले तक ही रहने दीजिए इसे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए तथा बी दो पाइप किसी टंकी को क्रमशः 20 तथा 25 मिनट में भर सकते हैं। दोनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाता है, लेकिन 5 मिनट बाद बी को बंद कर दिया जाता है। टंकी भरने में लगने वाला समय ज्ञात कीजिए। अब देखो पाइप ए है हमारा, कितने समय में भर रहा है, 20 मिनट में। पाइप बी है हमारा, कितने समय में भर रहा है, 25 मिनट में। एलसीएम कितना आएगा हमारा, 20 और 25 का एलसीएम आ जाएगा आपका 100। ए की क्षमता 5 और बी की क्षमता 4। कह रहा है दोनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाता है, लेकिन 5 मिनट बाद बी को बंद कर दिया, यानी कि 5 मिनट तो दोनों काम करेंगे, क्षमता हो गई 9, 5 मिनट तक काम करा, टोटल काम कितना कर दिया 45, बचा कितना 55, शेष काम कितना बच गया 55। कैसे हम निकालेंगे कि शेष कार्य बराबर होगा 100 माइनस पैंतालीस बराबर पचपन। कि 100 में से 45 जो कंप्लीट हो चुका है काम वो माइनस कर दिया 55। अब कह रहा है पांच मिनट बाद बी को बंद कर दिया, यानी कि बी बंद हो गया तो काम कौन करेगा, ए। तो अब मुझे बताओ 55 काम को पांच क्षमता से ए कितने समय में करेगा, 11 मिनट में। मुझसे क्या पूछा है कि भाई बी को बंद कर दिया जाता है तो टंकी भरने में लगने वाला समय ज्ञात कीजिए। अब देखिए 11 मिनट कौन सी है, शेष कार्य की। आपको पता है शेष कार्य हुआ है 11 मिनट में तो, लेकिन आपको पता है पांच मिनट उन दोनों ने भी तो साथ काम किया था, तो कुल समय कितना लगा हमारा, 11 प्लस पांच यानी कि आपका आ जाएगा 16 मिनट। तो टंकी भरने में लगा कुल समय कितना है, 16 मिनट। तो आंसर हो जाएगा मेरा ऑप्शन नंबर बी। अगर मुझसे पूछता कि टंकी, शेष टंकी भरने में लगने वाला समय बताइए, तो मेरा आंसर केवल यही हो जाता कि 11 मिनट में वो टंकी पूरी भर जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन है हमारा, दो नल ए तथा बी एक टंकी को क्रमशः 15 एवं 20 घंटे में, तो घंटे में है यूनिट हमारी, तो आंसर भी हमारा किसमें आएगा, घंटे में आएगा। आप ऑप्शन देख सकते हैं 12 घंटे, 13 घंटे, 16 घंटे और 18 घंटे भर सकते हैं, जबकि तीसरा नल सी भरी टंकी को 25 घंटे में खाली कर सकता है। प्रारंभ में तीनों नल खोल दिए जाते हैं और 10 घंटे बाद नल सी बंद कर दिया जाता है, तो टंकी को भरने में कितना समय लगेगा। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि नल ए, ऑप्शन है हमारे 12 घंटे, 13 घंटे, 16 घंटे और 18 घंटे। पहले हम देखते हैं नल ए कितने घंटे में भर देता है, 15 घंटे में। नल बी आपका 20 घंटे में भर देता है, जबकि नल सी भरी टंकी को 25 घंटे में खाली कर सकता है। तो नल सी कितना है, 25 घंटे में खाली कर सकता है। 15, 20 और 25 का एलसीएम कितना आएगा आपका, 20 पंजे 100, 15 दूनी 300, 300 ही आएगा बिल्कुल। एलसीएम कितना आ जाएगा, 300 आ जाएगा। तो एक ही क्षमता 15 दूनी 30, 20 एकम 20, 10 20 पंजे 100 और 25 एकम 25 और 25 दूनी 50। ये प्लस में काम कर रहा है, ये भी प्लस में काम कर रहा है, ये आपका माइनस में काम कर रहा है। क्यों? क्योंकि नल सी खाली करने का काम कर रहा है। प्रारंभ में तीनों नल खोल दिए जाते हैं और 10 घंटे बाद नल सी बंद कर दिया जाता है। तो भाई प्रारंभ में तो तीनों नल खोले हैं, तो 20 10 30 35, 35 में से 12 कम हो जाएगा, तो 35 में 10 गए 25, 25 में 2 गए 23।
यानी कि प्रारंभ में जो इनकी क्षमता है वो तेईस है। काम कितना करते हैं? दस घंटे तक। तो तेईस ढाई दो सौ तीस, यानी कि 230 काम इन तीनों ने मिलके किया। अब क्या कह रहा है, दस घंटे बाद सी को बंद कर दिया गया, मतलब खाली करने वाले नल को बंद कर दिया। काम कितना रह गया? 300 में से 230 हो गया, तो शेष काम कितना? 300 माइनस 230, बचा कितना आपका? 70। अब कौन कौन करेंगे? ए और बी करेंगे। ए और बी की क्षमता का योग कितना है? 35, 20 और 15 35। काम कितना कराना है? 70। तो 35 क्षमता से 70 काम को करने में इतने इन्हें कितना समय लगेगा? दो घंटे। अब पूछा क्या है हमसे कि टंकी को भरने में कितना समय लगेगा, तो आपको पता है 10 घंटे तीनों ने काम करा, दो घंटे दोनों ने काम करा, तो 10 प्लस दो बारह घंटे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जो कि होगा 12 घंटे। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा हो जाएगा 12 घंटे। और इसी के साथ हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और अब अगर आपको कंटेंट अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देंगे ताकि हमें भी Motivation मिलता रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दो नल ए तथा बी किसी टंकी को या होज को क्रमशः 10 तथा 15 मिनट में भर सकते हैं। तो इस बार हमारी जो यूनिट है वो मिनट है, तो आंसर भी किसमें आएगा? मिनट में आएगा। 10 तथा 15 मिनट में पूरा भर सकते हैं। एक व्यक्ति दोनों नलों को एक साथ खोल देता है। जब होज पूरा भर जाना चाहिए उस समय देखा गया कि निकास नल भी खुला हुआ है। वह अविलंब निकास नल बंद कर देता है और उसके बाद चार मिनट में होज पूरा भर जाता है। निकास नल के द्वारा होज को खाली होने में कितना समय लगेगा? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। Ssc ने ये क्वेश्चन अभी आपके हाल ही में जो सीपीओ का एग्जाम हुआ था 2023 का, उसमें ये क्वेश्चन आपका आया था। ऑप्शन है आपके सात मिनट, आठ मिनट, नौ मिनट तथा दस मिनट। अब देखिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे हम कि दो नल ए तथा बी किसी टंकी को क्रम से 10 तथा 15 मिनट में पूरा भर सकते हैं। मतलब नल ए है वो आपका 10 मिनट में भर सकता है, नल बी है वो आपका 15 मिनट में भर सकता है। तो यहां से एलसीएम कितना आ जाएगा हमारा? 30। चलिए क्षमता कितनी आ जाएगी हमारी? ए की क्षमता आ जाएगी तीन और बी की क्षमता आ जाएगी आपकी दो। कह रहा है दोनों, एक व्यक्ति दोनों नलों को एक साथ खोल देता है। तो देखिए अगर हम दोनों नलों को खोलें तो तीस बटे पांच, टंकी भरने में कितना समय लगेगा? छह मिनट का समय लगेगा। ठीक है, देखिए क्वेश्चन ध्यान से समझना, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये।
जब कह रहा है एक व्यक्ति दोनों नलों को एक साथ खोल देता है, चलिए खोल दिया, जब होज पूरा भर जाना चाहिए, यानी कि कितने मिनट बाद, छह मिनट बाद, उस समय देखा गया कि निकास नल भी खुला हुआ है। मतलब यहाँ पे एक निकास नल था जो खुला हुआ है और उसने कितने मिनट काम करा, छह मिनट काम करा। क्यों? क्योंकि उसने यही कहा है कि जब होज पूरा भर जाना चाहिए था उस समय देखा गया कि निकास नल भी खुला हुआ है। तो सिंपल सी बात है कि भाई छह मिनट में होज भरना चाहिए था, छह मिनट तक वो खुला रहा था, तो निकास नल ने जो पानी निकाला है वो कितने मिनट तक निकाला है, छह मिनट तक। अब देखिए, वह अविलंब मतलब बिना किसी देरी के निकास नल को बंद कर देता है और उसके बाद चार मिनट में होज पूरा भर जाता है। अब मुझे बताओ भरने का काम कौन कर रहा है, तीन और दो, दोनों नलों को एक साथ खोला, पांच काम करेंगे, कितने मिनट में भर गया वो, चार मिनट में पूरा भर गया। मतलब निकास नल के द्वारा कितना पानी बाहर गया था, पांच गुना चार, यानी कि क्योंकि भाई यही तो पानी की कमी पड़ी थी जिसकी वजह से टंकी खाली रह गई, बीस लीटर पानी और भर गया और टंकी हमारी पूरी भर गई। अब क्वेश्चन में पूछा क्या है हमसे, निकास नल के द्वारा होज को खाली होने में कितना समय लगेगा। देखिए आपको पता है कि निकास नल ने कितनी देर तक काम किया था, छह मिनट तक। उस काम में उसने कितना पानी बाहर निकाला, बीस लीटर। क्यों? क्योंकि जब उसे बंद कर दिया गया तो इतने लीटर पानी के बाद टंकी पूरी भर गई। अगर 20 लीटर पानी को निकास नल 6 मिनट में निकालता है तो निकास नल की क्षमता कितनी आ जाएगी, दो तिया छह, दो ढाई बीस, दस बटे तीन। निकास नल की क्षमता कितनी है, दस बटे तीन। पूछा क्या है, निकास नल द्वारा टंकी को खाली होने में कितना समय लगेगा। मुझे बताओ टंकी की क्षमता कितनी है हमारी, तीस, निकास नल की क्षमता कितनी है, दस बटे तीन। तो अगर मुझे तीस काम कराना हो किससे, दस बटे तीन क्षमता से, तो ये तीन कहां पहुंच जाएगा, ऊपर आ जाएगा, तो तीस गुना तीन बटे दस, जीरो से जीरो कट जाएगी, आंसर आ जाएगा मेरा नौ। मिनट में है क्वेश्चन तो आंसर भी किसमें आएगा, मिनट में आएगा। तो निकास नल के द्वारा इस टैंक को नौ मिनट में पूरी तरह से खाली कर दिया जाएगा जब वो पूरी तरह से भरा होगा। कैसा लगा आपको वीडियो? ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन था, आप एक बार कमेंट करके बताएंगे। चार टाइप हमने किताब के पूरे कर लिए हैं, आप उसको चाहो तो एक्सरसाइज से कर सकते हैं। आपके पास किताब नहीं है तो आप प्ले स्टोर से आप उसका एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। PLAYLIST पे फ्री ऑफ कॉस्ट उसका एप्लीकेशन आपका किताब का पड़ा हुआ है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, आपको वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो आप वीडियो को लाइक करेंगे और आप हमारे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं।
जिसमें मैं आपको जिस दिन मेरा चैप्टर ये कंप्लीट हो जाएगा, इस चैप्टर की पूरी पीडीएफ विद आपको एनोटेशंस, यानी कि जो भी मैं इस बोर्ड पे लिखता हूं वो सारी की सारी आपको पीडीएफ के फॉर्म में आपको मिल जाएंगी। आपको हमारे Telegram चैनल से जुड़ जाना है, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया जाएगा और कमेंट बॉक्स में भी उसका लिंक हम पिन कर देंगे, तो आप वहां से जाके हमारे Telegram चैनल से जुड़ जाइए। Thank you for watching. और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलता रहे। Thank you very much.